सुरज शेरमार ड्रक्स ने हेराफेरी करता बे आरोपी ने LCB जोन 4 नीटे में धर पकड़ करी आरोपी मजूरागिटी गांधी स्मृती भवन पासेती बाइक पर ड्रक्स लेने हेराफेरी गरवाज जयायाता तेरे पोलिस से अठ्वा लाइन पोलिस ने साथे राकी बन्ने आरोपी ने 10 लागती वदूनी किम्मत ना मुद्धामाल साथे जड़पी पाड़े आता कदम भवन पासेती पोलिस ने मलेली बातमी मुझहप एक काडा कलनी बाइक पर बे युवकों पसार ते रहाचे पोलिस से बन्ने युवकों ने अठकावी जड़ती लिता आरोपी यो पासेती रुपया 10 लागती वदूनी किम्मत नो सो पांट साइट ग्राम प्रतिबंदित ड्रक्स मले आव्योतू प्रकडायला आरोपी बिट्टू कुमार सुभोत पांडे शेह ना पांडे सारा विस्तार मा आवेला वड़ोत गाममा रहएचे ते मुल बिहार ना ओरंगा बाद जिल्लानू वतनी चे बिजो ओगणी सवर्षिया आरोपी प्रशांत प्रजापती शेहना पांडी सारा विस्तार मा आवेला गणेश नगरमा रेचे मुल उत्तर प्रदिश्णू वतनी चे अब बन्ने आरोपियों पोताना आर्थिक लाव माटे ड्रक्स नी हेरा फेरी करता था पुलिसे बन्ने आरोपियों ना मुद्दामाल साते जड़ पी पाड़ी जेलना सड़या पाचर धकेली दिदा चे आरोब्यों कौनी पासे ती ड्रक्स मंगाऊता था, कौने आपाना था चला केटलाई समयते आ धंदा साते संक्रालाचे दिशामा पूलीसे तपास हाथ दरीशे दो आदमी परसांत जैराम परजापती और बिट्टु कुमार शुबोर पांडे ये दोने की स्प्लेंडर लेके अठवा पूलीसेशन की हद में गांदी स्मर्ति भवन के सामने कदम भवन के पास से निकलने वाले हैं और ये कादर्था की नाल के पास में किसी को एमडी ड्रक्स की सप्लाई करने वाले हैं तो इसके पुलिस्टेशन की टीम के साथ में वहाँ पे सभी स्थाप को लगाया गया और इन दोनों को वहाँ पे डिटेंड किया गया बाद में सरकारी पंचों के सामने और FSL की टीम बुलाई गई इनकी ज़रती तपास में इनसे सो ग्राम MD जो है वो ब्रामद हुआ जिसकी पुष्टी FSL ने वहीं पे ही टेस्ट करके की जिए MD है इसकी कुल किमत 10,6,000 रुपे है तो दोनों ये बिट्टू, कुमार, सुबोध, पंडे ये वडोध गाम पंडे सरह में रहता है और मूल रूप से औरंगाबाद बिहार का है और दूसरा आरोपी परसांस जैराम परजापती ये गनेशनगर पंडे सरह में रहता है और मूल रूप से ये वानदा यूपी का है ये दोनों के पास से 100 ग्राम MD गरामद हुआ तो दोनों को पुलिस कस्टडी में लिया गया है और पूसराश के दूरान इन्होंने बताया कि ये जो ड्रग्स है वो जितेश पूर्फे पंडित ये गनेशनगर वडोजगाम में रहता है और मूल रूप से ये सेडोल MD परजेश का रहने वाला है उसके पास ये ड्रग्स लिया था